क्योंकि मुझे किसी चीज़ को लेकर कोई कॉन्फिडेंस नहीं है, लेकिन मेरे पास स्पष्टता है। अगर आप में सिर्फ़ कॉन्फिडेंस है तो आप जीवन में गलतियाँ ही करेंगे। आपको अपने कॉन्फिडेंस को खत्म करके स्पष्टता लानी होगी।
तो सदगुरु, आपको इतना ज्यादा प्यार और सम्मान मिलता है, क्या आप में कभी दूसरों से श्रेष्ठ होने की भावना पैदा होती है?
अभी तो हाँ। देखिए, सवाल श्रेष्ठता की भावना, हीनता की भावना, गरीबी की भावना या धनी होने की भावना का नहीं है। अगर आपको कॉम्प्लेक्स है तो वो एक गंभीर समस्या है है ना? चाहे वो किसी भी तरह का हो। कॉम्प्लेक्स का मतलब है, आपने अपने बारे में कुछ मान रखा है और उस धारणा को इस तरह से ठोस बना लिया है कि आप जहाँ भी जाते हैं, खुद को निपट मूर्ख साबित करते हैं। क्या मैं वैसा दिखता हूँ?
Hello?
क्या मैं ऐसा दिखता हूँ कि मैं आपके सामने खुद को निरा मूर्ख साबित कर रहा हूँ?
No. <laughs> So
कोई कॉम्प्लेक्स नहीं, किसी भी तरह का नहीं,
ठीक है, लेकिन फिर हमारा कॉन्फिडेंस हर दिन बदलता रहता है, तो इस बारे में आपका क्या कहना है?
क्योंकि मुझे किसी चीज़ को लेकर कोई कॉन्फिडेंस नहीं है। मेरे पास स्पष्टता है। लोग सोचते हैं कि मेरे पास ज्ञान है। नहीं, मेरा सिर खाली है, इसीलिए इसे थोड़ा दिखाने लायक बनाने के लिए मैंने पगड़ी पहन रखी है। यह हमेशा पूरी तरह से खाली रहता है, लेकिन मेरे पास स्पष्टता है। स्पष्टता का क्या मतलब है? आप चीज़ों को वैसी ही देखते हैं जैसी वो हैं। ज्ञान का क्या मतलब है? आपके पास हर चीज़ के बारे में तयशुदा जानकारी है। अगर चीज़ें बदल गई हैं तो आप उन्हें वैसा नहीं देख पाएँगे जैसी वो हैं। ये अंधे होने के जैसा है। देखिए, लोग सोचते हैं कि उल्लू अंधे होते हैं। यह सच नहीं है। उनकी दृष्टि आपसे कहीं ज़्यादा संवेदनशील होती है। लेकिन सूरज की रोशनी की वजह से वो अंधे हो जाते हैं, क्योंकि वो बहुत तेज होती है। जब रोशनी कम हो जाती है तो वो बहुत साफ़ देख पाता है। इसीलिए नहीं कि वो अंधा है, बल्कि इसलिए क्योंकि उसकी आँखें बहुत संवेदनशील हैं। तो यह महत्वपूर्ण है कि आप अपने जीवन में स्पष्टता लाएँ। जानकारी नहीं, क्योंकि जानकारी वो निष्कर्ष है जिसे आप इकट्ठा करते हैं। जानकारी तब ठीक है जब आप दुनिया में कुछ भौतिक या सांसारिक करने की कोशिश कर रहे हों, लेकिन जीवन के साथ नहीं। क्या यह सच है कि 12 साल की उम्र में आपको जो बात बिल्कुल सही लगती थी, वो आज सच नहीं है? हाँ या ना? क्या आपको यकीन है कि अभी आपको जिस चीज़ के लिए लगता है कि यही सही है, वो तीन साल बाद भी यही सही है होगी?
बिल्कुल भी नहीं।
आप ये जानती हैं तो आप जानती हैं कि आप गलत हैं।
हाँ या ना? तो आप जानते हैं कि आप वैसे भी गलत हैं तो फिर गलत बातों पर ज़ोर क्यों देना? वैसे अभी हम गलत हैं तो कम से कम थोड़ा थोड़ा और सचेतन होकर काम चलाएँ। अगर आपको पता है कि आप गलत हैं तो आप सावधानी से चलेंगे, है ना?
Hello?
लेकिन अगर आपको लगता है कि आप बिल्कुल सही हैं तो आप बेवकूफ़ी भरी चीज़ें करेंगे और दुनिया भर में गलतियाँ करेंगे। अगर आपको पता है कि आप ठीक से नहीं देख पा रहे हैं तो क्या आप सावधानी से चलेंगे या नहीं? अगर मैं आपसे एक अंधेरे कमरे में चलने को कहूँ, मान लीजिए कि हम सभी लाइटें बंद कर दें और कमरे को बंद कर दें, एकदम अंधेरा है। अगर मैं आपसे चलने को कहूँ तो क्या आप अचानक बहुत सतर्क और सचेतन नहीं हो जाएँगे कि आप कैसे चलते हैं? लेकिन जब लाइटें जल रही हो तो आप बेहोशी में चलते हैं, हर किसी से टकराते हुए। तो अगर आप हर पल ऐसे चलना सीख लेते हैं, जैसे कोई लाइट नहीं है, और आप हर चीज़ को पूरी सावधानी से देखते हैं, तब आपको जो साफ़ दिखता है, उससे आप गुजर जाते हैं। जो साफ़ नहीं दिखता, वहाँ आप हिचकते हैं। कुछ जगहों पर आप थोड़ा चांस लेते हैं। लेकिन अगर आप कॉन्फिडेंस से भरे हैं तो आप जीवन में गलतियाँ ही करेंगे। हम नहीं जानते कि आप कहाँ पहुँचेंगे और किसमें फंस जाएँगे। ज़्यादातर लोग अपने पेशे में, पारिवारिक हालातों, सामाजिक परिस्थितियों में इस तरह से फंसे हुए हैं कि वो सब ऐसे हो गए हैं। हाँ मैं ये देखता हूँ कि सिर्फ़ बुज़ुर्ग ही नहीं, युवा भी ऐसे हो गए हैं। मेरे जीवन के अंत में मेरा क्या होगा? मेरे जीवन के अंत में मेरा क्या होगा? मैं रहस्य पहले ही बता चुका हूँ, आप मर जाएँगे। लेकिन सदगुरु, अगर ऐसा होता है तो क्या करेंगे? अगर वैसा होता है तो क्या करेंगे? वो सारी चीज़ें होंगी। ऐसा नहीं है कि आपके जीवन में सब कुछ वैसा ही होगा जैसा आप चाहते हैं। चीज़ें उस तरह भी होंगी जो आपको पसंद नहीं है। एक बार ऐसा हुआ, शंकरन पिल्लई को उसकी नौकरी से निकाल दिया गया। सिर्फ़ इसलिए क्योंकि उसने एक सवाल पूछा था, धूम्रपान कर सकते हैं या धूम्रपान वर्जित है? इतने से सवाल पूछने पर आपको नौकरी से कैसे निकाला जा सकता है? उसने पूछा, धूम्रपान कर सकते हैं या धूम्रपान वर्जित है? और उसे नौकरी से निकाल दिया गया। क्योंकि उसे जो पूछना चाहिए था वो था, दाह संस्कार या दफन?
So,
कई बार आप जो सोचते हैं, मैं सही हूँ, वो उस स्थिति के लिए प्रासंगिक नहीं होता जिसमें आप मौजूद हैं। तो आपके जीवन का सबसे महत्वपूर्ण पहलू यह है कि आप प्रासंगिक हो, न कि सही। आप प्रासंगिक हैं। मौजूदा स्थिति के लिए आप प्रासंगिक हैं। मैं सही हूँ सही हूँ, मैं सही हूँ।
ये कॉन्फिडेंस है, आपका सही होना, कोई उसकी परवाह नहीं करता। सारे बेवकूफ़ जो सोचते हैं कि वो सही है, कोई भी उनकी बात नहीं सुनना चाहता, कोई उनके आसपास नहीं रहना चाहता, है ना? जो लोग हमेशा सोचते हैं कि मैं सही हूँ, मैं सही हूँ, आप उनके आसपास रहना चाहते हैं? नहीं, महत्वपूर्ण बात यह है कि जिस परिस्थिति में आप हैं, उसके लिए प्रासंगिक हैं। अगर आपको अपने जीवन में प्रासंगिकता लानी है तो आपको अपने कॉन्फिडेंस को खत्म करना होगा और स्पष्टता लानी होगी। स्पष्टता विकसित करने के कई तरीके हैं। देखिए, आपकी मांसपेशियों को विकसित करने के तरीके हैं, है ना? इसी तरह स्पष्टता विकसित करने के कई तरीके हैं। दुर्भाग्य से हमारी शिक्षा प्रणाली कई तरीकों से स्पष्टता को मंद कर रही है। विश्वविद्यालयों में कुछ शोध अध्ययनों से पता चला है कि अगर कोई बच्चा किंडरगार्टन से शुरुआत कर 20 साल की शिक्षा प्राप्त करता है, मुझे खेद है मैं एक शैक्षणिक संस्थान में ऐसा कह रहा हूँ, 20 साल की शिक्षा और मान लीजिए वो पीएचडी करके बाहर आता है, वो बताते हैं कि उसकी 70 प्रतिशत बुद्धिमत्ता हमेशा के लिए नष्ट हो जाती है। तो आपके पास एक जानकार बेवकूफ़ है, आप उसके साथ क्या कर सकते हैं? ठीक है, आप ये कर सकते हैं, आप जानकारी उछालकर लोगों को प्रभावित कर सकते हैं, लेकिन लोगों को प्रभावित करने का, ये जानकारी और वो जानकारी उछालने का ये पूरा खेल खत्म हो जाने वाला है, क्योंकि वो गूगल लेडी इन सभी मूर्खों से बेहतर है।
Hello? You, uh, it's, uh, it's…
आप, ये वाकई आश्चर्यजनक है, मैं कहीं भी यात्रा कर रहा हूँ, मान लीजिए मैं अमेरिका या अफ्रीका या कहीं के लिए उड़ान भर रहा हूँ, मैं पूछता हूँ एंटेबे में सुबह का तापमान क्या है? मैं वहाँ उतरने वाला हूँ। बिना पलक झपकाए दो सेकंड में वो मुझे बता देती है ये चौदह डिग्री सेंटीग्रेड है और दोपहर तक ये अठारह डिग्री होगा, शाम तक ये फिर से बारह डिग्री हो जाएगा। कौन ऐसे बता सकता है?
Hello?
हो सकता है कि वो पूरी तरह सही ना हो, लेकिन लगभग सही होता है। तो जो लोग अपने सिर पर जानकारियों का टोकरा ढो रहे हैं और श्रेष्ठ महसूस कर रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि आप इसे समझें, इस देश में और दुनिया में हर जगह, पिछली नहीं बल्कि उससे पिछली पीढ़ी में कोई व्यक्ति जो किताब पढ़ सकता था उसे भगवान जैसा माना जाता था, क्योंकि बाकी सब अनपढ़ थे। और लोग सिर्फ इसलिए फले फूले क्योंकि वो गीता या बाइबल या कुछ और पढ़ सकते थे। वो फले फूले बस इसलिए क्योंकि वो पढ़ सकते थे। लेकिन एक बार जब हर कोई पढ़ सकता है तो हम उन लोगों को पूरी तरह से अनदेखा कर रहे हैं, है कि नहीं?
Hello?
तो जो लोग जानकारी ढो रहे हैं और खुद को श्रेष्ठ समझते हैं, वो सभी अगले पंद्रह से बीस सालों में कुछ भी नहीं रह जाएँगे। एक बार जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हर जगह उपलब्ध होगा तो जानकारी का कोई मतलब नहीं रह जाएगा, क्योंकि यह हर जगह उपलब्ध होगी। तब तक आपको जानकारी से परे कुछ करने में सक्षम हो जाना चाहिए। इसीलिए मैं आपके साथ हूँ।